यूपी में तीसरे चरण की और पंजाब की सभी 117 सीटों पर 20 फरवरी को मतदान होने वाला है। यूपी और पंजाब का चुनावी रण इस वक्त गरमाया हुआ है। हर तरफ नेताओं का हुजूम लगा हुआ है। सभी एक दूसरे पर बयानों के तीर छोड़ रहे हैं। तो राज्यों में कैसा रहा आज का चुनावी माहौल, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
पंजाब और यूपी में इस वक्त सियासी घमासान मचा हुआ है। महज दो दिन बाद यूपी में तीसरे चरण में उनसठ विधानसभा सीटों पर और पंजाब की सभी 117 विधानसभा सीटों पर 20 फरवरी को मतदान होगा। ऐसे में सभी का फोकस पंजाब के साथ यूपी की उन सीटों पर है जहां कल शाम को प्रचार समाप्त हो रहा है। आज सपा चीफ Akhilesh Yadav फिरोजाबाद पहुंचे और बीजेपी नेताओं को जवाब देने के साथ उस पर तीखे तंज भी कसे। Akhilesh Yadav ने सपा की जीत का दावा करते हुए कहा कि दो चरणों में सपा का शतक हो गया है। चौथे चरण में सपा को बहुमत मिल जाएगा। सातवें चरण में बीजेपी के बूथ पर कोई नहीं दिखेगा, इनके बूथ पर भूत नाचेंगे। Akhilesh Yadav ने बीजेपी पर निशाना साधा तो अखिलेश को जवाब देने के लिए बीजेपी की ओर से पीएम मोदी खुद मैदान में उतर पड़े। पीएम ने समाजवादी पार्टी को ही परिवारवादी पार्टी बता दिया। कोरोना के टीके को लेकर भी पीएम ने Akhilesh Yadav को घेरा। यूपी के सीएम Yogi Adityanath ने भी सपा पर सवाल उठाते हुए उस पर माफियाओं को संरक्षण देने का आरोप लगा दिया। यूपी में मुख्य मुकाबला सपा और बीजेपी के बीच दिखाई दे रहा है, तो पंजाब में सभी दलों के निशाने पर कांग्रेस है, क्योंकि पंजाब में सरकार कांग्रेस की ही है और पार्टी पूरी मजबूती के साथ चुनाव लड़ती दिख रही है। आज कांग्रेस सांसद राहुल गांधी और priyanka gandhi पंजाब में ही थे, तो पूर्व पीएम Manmohan Singh ने वीडियो संदेश जारी कर लोगों से कांग्रेस का समर्थन मांगा। प्रचार के लिए पठानकोट पहुंची priyanka gandhi ने पीएम मोदी और दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal की जोड़ी को छोटे मियां और बड़े मियां बताते हुए कहा कि बड़े मियां पंजाब के किसानों को आतंकवादी कहते हैं, तो छोटे मियां आतंकवादियों के घर रहने को तैयार हैं। पूर्व प्रधानमंत्री Manmohan Singh ने मोदी सरकार की आर्थिक नीतियों पर तंज कसते हुए कहा कि उन्हें आर्थिक नीतियों की समझ ही नहीं है। मोदी सरकार के राष्ट्रवाद को Manmohan Singh ने फर्जी राष्ट्रवाद करार दिया है। db live ki report.